हाय दोस्तों, मैं मोनिका और आज मैं हाजिर हूँ आप लोगों के लिए एक साई फाई साइकोलॉजी मूवी के साथ the midnight sky. तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी की शुरुआत में हमें ईयर 2049 दिखाया गया है, जहां अर्थ पूरी तरह से तबाह हो गई है। एक नेचुरल डिजास्टर्स के कारण काफ़ी लोग मारे गए और जो बचे कुछ इंसान थे वो बंकर्स में या फिर एक हैबिटेबल प्लेनेट की तलाश में स्पेस में निकल चुके थे। मूवी की शुरुआत में जो लोग हमें दिखाए गए हैं वो कुछ साइंटिस्ट होते हैं जो कि इस आखिरी टाइम में अर्थ को मॉनिटर कर रहे होते हैं, लेकिन बिगड़ती सिचुएशन को देखते हुए अब वो भी अर्थ को छोड़कर निकल रहे होते हैं। तभी हमारी मुलाकात मूवी के मेन लीड यानी George Clooney मिस्टर ऑगस्टीन से होती है। वो एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे और साथ ही एक बहुत बड़े मल्टी मिलीनियर बिजनेसमैन थे। ये इन लोगों के साथ जाने से इनकार कर देते हैं। इनकी बीमारी के कारण इनके पास काफ़ी कम टाइम बचा था और इन्हें हमेशा डायलिसिस की ज़रूरत पड़ती थी। अब वो एक ऐसे मात्र इंसान थे जो पूरी अर्थ पर अकेले थे। काफ़ी टाइम अकेले रहते रहते वो अपने अतीत के पन्नों में खो जाते हैं कि कैसे उन्होंने एक ऐसे प्लैनेट की खोज में पूरी लाइफ लगा दी जहाँ पर इंसानियत को बसाया जा सके। फाइनली उन्हें ऐसा एक प्लैनेट मिलता है और एक इवेंट के दौरान वो काफ़ी कुछ इस प्लैनेट के बारे में बता रहे होते हैं, जहां उनकी मुलाकात जीन से होती है। ये दोनों काफ़ी टाइम साथ रहते हैं और इन लोगों के बीच काफ़ी प्यार बढ़ जाता है और ये शादी कर लेते हैं, लेकिन ये रिलेशन ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाता है। कुछ टाइम बाद जीन प्रेग्नेंट होती है, लेकिन इनके बिजी रहने वाले स्वभाव से और काम पे ज़्यादा फोकस देने की वजह से ये किसी को भी टाइम नहीं दे पाते, जिसके कारण जीन इरिटेट होकर इनको छोड़कर चली जाती है। अब कहानी प्रेजेंट में मूव होती है। कुछ टाइम बाद मिस्टर ऑगस्टीन को ये रियलाइज़ होता है कि उन्हीं की कंपनी के द्वारा कुछ लोगों को स्पेस मिशन पर भेजा गया था, यानी जुपिटर्स के ट्वेंटी थ्री को एक्सप्लोर करने के लिए। अब वही लोग अर्थ पर एथर नाम के स्पेसशिप से रिटर्न आ रहे थे एक पॉजिटिव रिस्पांस के साथ में, क्योंकि वो के ट्वेंटी थ्री इंसानों के रहने के लिए पूरी तरीके से सुटेबल था। इस क्रू मेंबर्स में डॉक्टर आयरिस सुली और कमांडर एडवॉल के साथ में और भी क्रू मेंबर्स थे। अब मिस्टर ऑगस्टीन को इन लोगों को किसी भी तरह से अर्थ पर आने से रोकना था, लेकिन उनका कोई भी कांटेक्ट नहीं हो पाता है। यहाँ के ख़राब वेदर और वीक सिग्नल की वजह से उनका कांटेक्ट एथर से नहीं हो पाता। तभी उन्हें याद आता है कि उनके लैब से कुछ दूरी पर एक और बेस है जहां उन्हें स्ट्रॉन्ग एंटीना मिल सकते थे। लेकिन समय के साथ साथ उनकी हालत काफ़ी बिगड़ती चली जा रही थी। उन्हें मेंटल ब्लैकआउट्स होने लगे थे और वो चीज़ों को भूलने लगे थे। वो काफ़ी देरी तक एक ही जगह बैठे रहते थे और उनके आसपास क्या हो रहा था उन्हें ज़रा भी पता नहीं चलता है।
जैसे कि उनका दिल और दिमाग अब काम करने के लिए तैयार ही ना हो। तभी उन्हीं के लैब में एक छोटी बच्ची उन्हें दिखती है। वो काफ़ी घबरा जाते हैं कि सारे लोग अर्थ से चले गए, ये किसकी बच्ची है जो पीछे छूट गई है। वो तुरंत उस स्पेसशिप्स को कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं जो अर्थ से निकले थे कि ये किसकी बच्ची है, प्लीज़ आकर के ले जाइए, लेकिन वीक सिग्नल की वजह से किसी से भी कांटेक्ट नहीं हो पाता है। तभी उस बच्ची से वो नाम पूछते हैं, लेकिन वो कुछ भी बोल नहीं पाती। वो पेंटिंग के ज़रिए अपना नाम बताती है आयरिस, उसका नाम आयरिस होता है। कुछ दिनों तक उसका ख्याल रखने के बाद वो उससे काफ़ी घुल मिल जाते हैं और काफ़ी अटैच होने लगते हैं, जैसे मानो वो उन्हीं की बच्ची हो और उन्हें इन लास्ट दिनों में एक जीने की उम्मीद मिल गई हो। लेकिन अब उन्हें किसी भी तरह से उस एथर स्पेसशिप को यहाँ आने से रोकना था। दूसरी तरफ ये क्रू मेंबर्स अर्थ पर रिटर्न लौट रहे थे, इस बात से अनजान कि अर्थ पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है, अब ये इंसानों के रहने के लायक नहीं रह गया, क्योंकि इनका अर्थ से कोई कांटेक्ट नहीं था, जिसकी वजह से इनको उसकी सिचुएशन के बारे में कुछ भी नहीं पता था। के ट्वेंटी थ्री की खोज खुद मिस्टर अगस्टीन ने ही की थी। दूसरी सुबह अगस्टीन उस बच्ची के साथ कुछ ज़रूरत का सामान लेके उस बेस की तरफ निकल जाते हैं, लेकिन रास्ते में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और पानी भरने की वजह से उनका डायलिसिस मशीन डूब जाता है, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी तकलीफ़ होती है। अब वो ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि उनकी सांसें कभी भी रुक सकती है, लेकिन वो हार नहीं मानते। इतना कम नहीं था कि रास्ते में आयरिस खो जाती है। उन्हें ऐसा लगने लगता है कि उसे कोई जानवर उठा के ले गया। वो काफ़ी ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं और होपलेस हो जाते हैं, लेकिन फाइनली उन्हें आयरिस मिल जाती है और वो आगे का सफ़र तय करते हैं। जैसे तैसे करके वो उस लैब तक पहुंच जाते हैं और फाइनली एथर से कांटेक्ट कर पाते हैं। अभी वो अर्थ के बारे में एथर को सारी जानकारी दे ही रहे होते हैं कि स्पेसशिप से कुछ एस्ट्रॉयड टकराते हैं और सारे कम्यून सिस्टम को डैमेज करके रख देते हैं, जिसकी वजह से एथर स्पेसशिप का फिर से अर्थ से कांटेक्ट टूट जाता है। अब इस डैमेज को फिक्स करने के लिए कुछ क्रू मेंबर्स को बाहर जाना होता है। फाइनली वो बाहर जाते हैं और इस डैमेज को फिक्स करते हैं। फिक्स करते टाइम कुछ और एस्ट्रॉयड अचानक से आता है और एथर स्पेसशिप से टकराता है, जिसमें एक क्रू मेंबर काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाती है और वो वहीं दम तोड़ देती है। अली उन्हें वापस से कांटेक्ट करती है और तब अगस्टीन उसे बताते हैं कि पृथ्वी पर वापस मत आना, यहाँ सब ख़त्म हो चुका है, अब तुम लोगों को वापस जाना है और वहाँ जाके एक नई लाइफ की शुरुआत करनी है और ह्यूमैनिटी को एक्सपेंड करना है और उन लोगों को पृथ्वी की सारी डिटेल भेजते हैं। ये सब जानने के बाद वो क्रू मेंबर्स वापस जाने का डिसाइड करते हैं, लेकिन उसमें से एक क्रू मेंबर जिसका नाम टॉम रहता है वो अर्थ पर वापस जाने के लिए बोलता है।
इस उम्मीद में कि उसकी फैमिली उसे वापस मिल जाए और वो ज़िंदा हो। और टॉम स्पेस प्लेन की मदद से उसी समय अर्थ की तरफ निकल जाता है। सुली अगस्टीन को वापस से कांटेक्ट करती है और उनसे बताती है कि आपसे बात कर पाना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी अचीवमेंट थी। आप ही मेरे आइडल हो और आपकी ही वजह से मैंने नासा ज्वाइन किया था। मेरी माँ आपको जानती थी, मेरी माँ का नाम जीन था, वो आपके बारे में काफ़ी बातें किया करती थी। तभी वो समझ जाते हैं कि ये मेरी बेटी है और तभी वो अपना पूरा नाम बताती है कि मेरा नाम है आयरिस। तभी उन्हें याद आता है कि एक छोटी यहाँ पर बच्ची थी जिसका नाम आयरिस था और तभी मूवी का प्लॉट रिवील होता है। वो ये समझ जाते हैं कि यहाँ पर कोई छोटी बच्ची थी ही नहीं, ये सिर्फ उनका एक हेलुसिनेशन था जो कि उनके दिमाग ने उनके सामने क्रिएट किया था। यानी उनके दिमाग को ये बात कहीं ना कहीं पता थी कि जो स्पेसशिप में लड़की आ रही है वो उनकी बेटी है। तभी उनके सामने छोटी आयरिस की इमेजिनेशन क्रिएट होती है। तभी आयरिस उनसे पूछती है, आपने एथर को कैसे कांटेक्ट किया? तभी वो बताते हैं कि वो इस मिशन का पूरा का पूरा ट्रैक रखे थे, यानी उनको ये बात पहले से पता थी कि शिप में उनकी बेटी है। लेकिन बार बार ब्लैकआउट की वजह से उनका सबकॉन्शियस उन्हें जवाब देने लगता था और वो चीज़ों को भूलने लगते थे, जैसे मानो उनका माइंड उन्हें सिर्फ इसलिए ज़िंदा रखा हो क्योंकि उनकी बेटी को यहाँ आने से रोकना था। अब उनकी हालत और ज़्यादा ख़राब होने लगती है। तभी आयरिस उन्हें उस खूबसूरत के ट्वेंटी थ्री प्लैनेट के बारे में बताती है और फिर आयरिस और उसका पार्टनर वापस के ट्वेंटी थ्री पर निकलते हैं। सभी इंसानों की इस स्पेसशिप को इन्फॉर्म किया जाता है के ट्वेंटी थ्री के लिए और इसी तरीके से पूरे इंसानों का अस्तित्व बच जाता है जब उन्हें दूसरा हैबिटेबल प्लैनेट मिलता है। मूवी के लास्ट में हम अगस्टीन को खुले आसमान के नीचे खड़ा देखते हैं, उनकी आखिरी सांसों के साथ। उनकी लाइफ अब ख़त्म होने वाली थी। दोस्तों, एक ऐसा साइंटिस्ट जिसने अपनी पूरी लाइफ दे दी इंसानों के अस्तित्व को बचाने के लिए, लेकिन जिस प्लैनेट की उन्होंने खोज की और जहां इंसानियत को बचाया गया वहीं पर वो नहीं जा पाए। उनके शरीर और उनके दिमाग ने उनका साथ छोड़ दिया और यहीं पर ये कहानी कंप्लीट होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share करना ना भूलिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।